हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का लेक्चर नंबर अट्ठाईस है और इस प्रीवियस लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कशन किए थे, जैसे कि what is angle of repose क्या होता है, फिर रिलेशन हम लोग पढ़े थे एंगल ऑफ फ्रिक्शन में और एंगल ऑफ रिपोज में क्या रिलेशन है, और फिर हम लोग कुछ कंडीशन दोस्तों देखे थे जिसमें बॉडी अगर प्लेन पे हो तो उसमें कौन कौन कंडीशन लगेगा, और नहीं तो फिर अगर बॉडी इंक्लाइंड पर मतलब पड़ा हुआ हो तब उसमें कौन कौन कंडीशन लगेगा। तो अगर वह वीडियो सीरीज आप नहीं देखे हैं तो जाकर वह वीडियो आप लोग देख लीजिए, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग आज की इस वीडियो में हम लोग ladder friction के बारे में पढ़ेंगे और wedge friction के बारे में पढ़ेंगे। तो ये दोनों फ्रिक्शन आखिर है क्या और ये कब लगता है। फिर दोस्तों इसके बाद हम लोग डिस्कशन करेंगे कि cone of friction क्या होता है, और फिर दोस्तों इसके बाद में इसके बाद दोस्तों हम लोग न्यूमेरिकल को भी देखेंगे, कुछ न्यूमेरिकल के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोगों को यह जानना है कि आखिर ladder friction क्या होता है। तो ladder friction जानने से पहले हम लोगों को यह समझ लेते हैं कि ladder आखिर क्या होता है। तो ladder is a device which is commonly used for climbing up और डाउन। देखिए दोस्तों, कहने का मतलब वही कि ladder एक डिवाइस है जिसके ज़रिए हम या तो चढ़ सकते हैं और नहीं तो फिर हम उतर सकते हैं। जैसे कि घर में सीढ़ी होता है, सीढ़ी के जरिए भी ये दोस्तों हम लोग चढ़ सकते हैं, नहीं तो फिर उतर सकते हैं। तो एक तरह से सीढ़ी जो है वो ladder का ही काम करता है। तो दोस्तों इसमें बोला गया है कि आखिरकार अब ladder friction क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, आप इस वाले फिगर से थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। इस वाले फिगर में देखिए, ये जो आपका ऐसे ऐसे डॉट डॉट है ये वाला, इसको मान लीजिए कि आप ये मेरा ladder है। ladder करने का मतलब ये डिवाइस है जिसके जरिए हम लोग चढ़ते हैं उतरते हैं। ये जो रेड वाला है इसको मान लीजिए कि ladder है, ठीक है। और ये मेरा मान लीजिए जो ये वाला है, एक मिनट कलर थोड़ा चेंज करते हैं हम अपना। इसको जो मान लीजिए ये वाला, ये वाला मान लीजिए मेरा क्या है तो दीवार है, दीवार है जनरली। और नीचे के जो है ये मेरा सरफेस है, ये मेरा सरफेस है और ये मेरा दीवार है। तो जनरली दोस्तों हम लोग घर में जब सीढ़ी लगाते हैं तो सीढ़ी का जो एक पोर्शन होता है, कहने का मतलब कि जो टॉप पोर्शन होता है, टॉप पोर्शन को हम लोग दीवार पर फिट करते हैं, और जो बॉटम पोजीशन होता है वो तो मेरा सरफेस पर आता है सीढ़ी का भी। तो इसका भी ladder का वही एकदम सेम कंडीशन है। इसका भी जो ladder है, इसका जो एक पोर्शन है वो मेरा वाल पर है, वाल बोलने का मतलब दीवार पर है, और इस सीढ़ी का जो एक पोर्शन है वो मेरा सरफेस पे है। तो बस दोस्तों अगर अगर यह जो ladder है इसको अगर हम मूव करें, मतलब ये जो स्लाइड करें, ये जो ladder है ये स्लाइड करें, तो जनरली किस डायरेक्शन में स्लाइड करेगा। मान लीजिए दोस्तों ये आपको ऐसे है और इस पर एक ladder पड़ा हुआ है ऐसे, तो जनरली जो ये वाला है, ये वाला, ये वाला अगर ये स्लाइड करे तो जनरली स्लाइड कैसे करेगा, ये अभी यहाँ है तो फिर अभी कुछ ऐसे बन जाएगा, ऐसे आ जाएगा, फिर आओ इसके नीचे जाएगा तो हम सरफेस पर टच हो जाएगा, मतलब ये सरफेस पर टच हो जाएगा। जनरली क्या है, ये नीचे की ओर झुकेगा, अगर ये स्लाइड करेगा तो नीचे की ओर झुकेगा, और जब टॉप पोर्शन नीचे की ओर झुकेगा तो जो बॉटम पोर्शन है इस डायरेक्शन में बढ़ेगा आगे। तो जनरली जो क्या होता है दोस्तों कि अगर ये जो टॉप पोर्शन है ये इस डायरेक्शन में झुकेगा तो फ्रिक्शन फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा, तो भाई फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में। कहने का मतलब कि जो मोशन हो रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में, तो फ्रिक्शन फोर्स आपको इस वाले डायरेक्शन में लग रहा है। और इसमें दोस्तों जो फोर्स है, मतलब कि जो मोशन है वह इस डायरेक्शन में है, तो जो इसका फ्रिक्शन होगा ये इस वाला डायरेक्शन में होगा, मतलब मतलब इस वाला डायरेक्शन में। तो वही कह रहा है कि against the rough vertical wall then due to slave weight of the ladder tends to slip downward at the top end and slip away from the vertical wall at the bottom end. वही बोल रहा है दोस्तों कि अगर ये नीचे की ओर झुकेगा तो यह आ, क्या करेगा, ये इस डायरेक्शन में ये नीचे की ओर आ जाएगा और इसका जो बॉटम पोर्शन है वो इस डायरेक्शन में आ जाएगा। अब दोस्तों हम लोग ये तो जान गए कि ladder एक डिवाइस है जिसके ज़रिए चढ़ते हैं और उतरते हैं। फिर दोस्तों हम लोग ये जान लिए कि जब ladder अगर स्लिप करेगा तो किस डायरेक्शन में स्लिप करेगा, आ, ये भी समझ लिया, और फ्रिक्शन फोर्स कब लगेगा। लेकिन अब तक हम ये नहीं जाने कि ladder फ्रिक्शन क्या होता है। तो दोस्तों देखिए ladder फ्रिक्शन जनरली आपको वो फ्रिक्शन होता है जो कि ladder और जो सरफेस पर लगता है। कहने का मतलब देखिए दोस्तों क्या है, the frictional force act between ladder and surface of the wall is known as ladder friction. कहने का मतलब क्या है दोस्तों, ladder और सरफेस उन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शनल फोर्स लग रहा है उसी को दोस्तों हम बोलते हैं ladder फ्रिक्शन। तो देखिए इसमें फ्रिक्शनल फोर्स जो है मतलब बोल रहा है कि act between the ladder. Ladder कौन है दोस्तों, तो मेरा ladder ये वाला है, ladder मेरा कौन वाला है दोस्तों, तो ladder है जो मैं ladder ये वाला है ladder, ठीक है, ये वाला ladder है मेरा। और वाल बोल रहा है, वाल करने का मतलब कौन वाला वाल, तो मेरा ये वाला वाल है, दीवार है। तो इन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है उसी को दोस्तों हम बोलेंगे ladder फ्रिक्शन। कोई आपसे पूछे कि ladder फ्रिक्शन क्या होता है, तो सिंपली आपको यही बताना है कि ladder फ्रिक्शन वह फ्रिक्शन होता है जो कि ladder और सरफेस के बीच में लगता है, उसी को दोस्तों हम बोलते हैं ladder फ्रिक्शन। और ladder क्या होता है, तो जनरली ladder एक डिवाइस है जिसके जरिए हम लोग चढ़ते हैं या फिर उतरते हैं। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को ladder फ्रिक्शन समझ में आ गया होगा कि क्या होता है। अब दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं कि wedge friction क्या होता है। तो चलिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों, a wedge is a generally triangular and in the shape and it is just use to lift a heavy load और adjust the position of body and the frictional force at between wedge and surface of body is known as wedge friction. देखिए दोस्तों wedge जो होता ना है वेज्ड, ये दोस्तों एक तरह सा ही बोलिए तो आप ट्रायंगुलर या फिर ट्रिपवाइज्ड, मतलब कि जो चार साइड होता है, मतलब कि वो एक तरह से ये भी एक तरह से मानिए तो ये डिवाइस ही है जिसके जरिए हम क्या करते हैं कि हैवी से हैवी जो लोड होता है उसको हम लोग लिफ्ट करते हैं। मतलब मान लीजिए देखिए देखो ये मेरा एक ट्रायंगुलर क्या है तो वेज्ड है, मतलब देखिए ये मेरा ट्रायंगुलर है ये वाला, देखिए इस पर मेरा कोई ऑब्जेक्ट नीचे था, ठीक है, तो इसको हमको इस वाले इस वाले पोजीशन पर लाना है, तो हम लोग कैसे लाएंगे? तो एक तरह से ये मेरा क्या करेगा, जो wedge होता है ये मेरा सहारा बनेगा, मतलब कि हम इसके ज़रिए हम यहाँ पर इस वाले ऑब्जेक्ट को ले आ सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, हम फोर्स लगाएंगे दोस्तों इस वाला डायरेक्शन में। देखिए हम फोर्स लगाए तो अभी में हम बॉडी कहाँ पहुँच गया, यहाँ पर पहुँच गया। हम इस बॉडी पर फोर्स लगाए तो मेरा बॉडी यहाँ पहुँच गया। और फिर हम थोड़ा सा और फोर्स लगाएंगे तो मेरा बॉडी यहाँ पर पहुँच जाएगा अपना डेस्टिनेशन पॉइंट पर। तो वही बोल रहा है कि जो wedge होता है, wedge क्या है, तो एक ट्रायंगुलर शेप है जिसके जरिए हम क्या करते हैं, तो लिफ्ट अ हैवी लोड, मतलब कोई हैवी लोड को हम लोग लिफ्ट करते हैं। और क्या करते हैं, तो एडजस्ट द पोजीशन, मतलब कि उस बॉडी का पोजीशन भी हम लोग एडजस्ट करते हैं, कहाँ लेके जाना है, नहीं लेके जाना है। तो अब तो ये तो समझ गए कि wedge क्या होता है, wedge समझ गए, लेकिन आखिर wedge friction होता क्या है। तो चलिए दोस्तों wedge friction आपको समझाते हैं। मान लीजिए दोस्तों ये मेरा बॉडी था, ठीक, तो ये मेरा बॉडी है, तो बॉडी किस वाला है, ऐसा बना बॉडी इस वाले पर ऐसा है, ठीक है। और मेरा जो wedge था ये मेरा ऐसे कुछ पड़ा हुआ है, ऐसे है, इसको मत मानिएगा, ठीक है। तो आखिरकार ये जो बॉडी था मेरा, ये बॉडी मतलब इस वाले wedge पर फिक्स किया हुआ था, मतलब कि हम इसमें हमको सरफेस सिर्फ एक ही नज़र आ रहा है, ठीक ना। तो आखिर ये बॉडी बॉडी का जो निचला सरफेस होता है ना, ये वाला सरफेस, और ये जो wedge है इसका ये वाला सरफेस, इन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन लगेगा उसी को दोस्तों हम बोलेंगे wedge friction. आखिर ये बॉडी इस पर ही ना स्लाइड करके हम ऊपर लेके जा रहे हैं, तो फोर्स हम इस वाला डायरेक्शन में लगाएंगे तो जो इसका wedge का जो सरफेस है वो इस वाला डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, वो भी इस वाला डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, opposite opposite of the motion के डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। तो वही बोल रहा है कि जो सरफेस है, मतलब कि जो बॉडी है उसका जो निचली सरफेस है वो, और जो wedge है उसका मेरा जो ऊपरी सरफेस है, उन दोनों के बीच में जो फ्रिक्शन लगता है उसी को दोस्तों हम बोलेंगे wedge friction. तो ट्रायंगुलर के साथ साथ आप इस ट्रेपेजॉइडल मतलब उसमें भी देख सकते हैं, इसमें भी एकदम सेम कंडीशन है, इसमें मैं मेरा फोर्स इस वाले डायरेक्शन में लग रहा है तो फ्रिक्शन मेरा इस वाले डायरेक्शन में लगेगा। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को wedge friction भी समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं cone of friction क्या होता है। तो जनरली दोस्तों cone of friction कुछ नहीं है, बस आप लोगों को when the resultant of frictional force and normal reaction is rotating about the normal reaction, मैं कहने का मतलब समझिए दोस्तों, यह मेरा एक सरफेस था, ठीक है, ये नीचे वाला मेरा सरफेस है और इस पर मेरा एक ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है। अब आप लोग तो दोस्तों जानते ही हैं कि जो ऑब्जेक्ट होता है उसका नॉर्मल रिएक्शन फोर्स सीधे एकदम ऊपर की ओर लगता है और इसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो मेरा नीचे की ओर लगता है। तो इस जो सेंटर है, मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जिसको बोल रहे हैं ओ, उस वाले सेंटर से एक मेरा क्या है, तो रिजल्टेंट फ्रिक्शनल फोर्स है आर एन, मतलब कि ये जो नॉर्मल रिएक्शन है इस पर जो मेरा रिजल्टेंट लग रहा है, तो वही बोल रहा है कि रिजल्टेंट क्या है, तो रिजल्टेंट नॉर्मल रिएक्शन फोर्स है ये वाला। तो अब क्या करेंगे ना दोस्तों कि जो आर एन है इसको हमको रोटेट कराना है नॉर्मल रिएक्शन ये वाले एक्सिस पर, नॉर्मल रिएक्शन के एक्सिस एक्सिस से हम लोगों को आर एन को रोटेट कराना है। तो कुछ एक कोन प्रकार का ये दोस्तों बनता है, ये एक कोन ऐसे हम घुमाएंगे दोस्तों तो कोन ही बनेगा, इस इस ये वाला शेप तो कोन ही होता है, तो एक कोन बनता है। तो कोन का जो फॉर्मेशन होता है और उस पर जो फ्रिक्शन लगता है उसको दोस्तों हम बोलेंगे cone of friction. तो वही बोला है दोस्तों, when the resultant of frictional force and normal reaction is rotating about the normal reaction, कहने मतलब क्या दोस्तों, तो रिजल्टेंट ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स मतलब कि R N and normal reaction मतलब कि N is rotating about normal reaction, का मतलब जो रिजल्टेंट ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स है आर एन वो रोटेट करे, रोटेट करे किसके किसके एक्सिस पर, तो नॉर्मल रिएक्शन के एक्सिस पर रोटेट करे, तब जो एंगल ऑफ जो फ्रिक्शन होता है, एंगल ऑफ फ्रिक्शन पर then a cone is obtained, मतलब कि जो कोन बनता है उसको, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, cone of friction, मतलब कि फ्रिक्शन। तो आई होप दोस्तों आप लोगों को cone of friction भी समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों हम लोगों को न्यूमेरिकल के बारे में डिस्कशन करना है, तो जनरली दोस्तों इसमें हम चार न्यूमेरिकल के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब बारी बारी सारा न्यूमेरिकल को देखते हैं। देखिए दोस्तों न्यूमेरिकल बहुत ही सिंपल है और बहुत ही आसान है, आप खाली एक बार समझ लीजिएगा तो आपको लोगों से तुरंत न्यूमेरिकल बनेगा। तो हम दोस्तों इसमें जो न्यूमेरिकल आप लोगों को बताएंगे वो उस न्यूमेरिकल से आप लोग इसको एक बार और से बनाइएगा और फिर दोस्तों आप लोग अपना बुक से आप भी बना सकते हैं, अपना बुक में जो भी आप लोगों को न्यूमेरिकल दिया हुआ होगा। तो चलिए दोस्तों पहले हम पहला न्यूमेरिकल पढ़ते हैं। तो अ पुल ऑफ 25 किलोमीटर, देखिए बेसिकली इसमें हम क्या कर रहा है, हम आप लोग क्वेश्चन पढ़ेगा, आप लोग क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। हम बेसिकली फिगर्स आप लोगों को समझाते हैं कि इसमें क्या है। तो बेसिकली क्या बोल रहा है कि देखिए एक मेरा ऑब्जेक्ट है, ये मेरा ऑब्जेक्ट है रेड वाला से, और ये सरफेस पे पड़ा हुआ है, ठीक है, ये मेरा सरफेस पड़ा हुआ है। तो इसका दो बात तो फिक्स है, क्योंकि एक नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की ओर लगता है और एक मेरा ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की ओर लगता है, मतलब कि वेट। तो जनरली दोस्तों अब इसको हम क्या कर रहे हैं, तो 25 किलो न्यूटन जो है, 25 किलो न्यूटन से हम पुल कर रहे हैं। पुल करने का मतलब कि खींच रहे हैं। तो जनरली दोस्तों कोई भी ऑब्जेक्ट को हम खींचेंगे तो मेरा इस वाले डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, इस वाले डायरेक्शन में फोर्स लगेगा ना। आखिर हम यहाँ पकड़ के इसको खींच रहे हैं तो अपनी ओर खींच रहे हैं, मैंने यहाँ पे कोई आदमी है ऐसे ऐसे, और इस ऑब्जेक्ट को खींच रहा है तो इस वाले डायरेक्शन में खींचेगा। तो आप ही लोग जानते हैं दोस्तों कि जो इंक्लाइंड हम फोर्स लगा रहे हैं तो इंक्लाइंड फोर्स रिजॉल्व हम नहीं कर सकते हैं। तो इस इंक्लाइंड फोर्स को हम लोग दो कंपोनेंट में बांटना पड़ता है। पहला बांट रहे हैं हम 25 साइन 30 डिग्री, और जो कि कितना डिग्री पर खींच रहा है दोस्तों, तो इंक्लाइंड है 30 डिग्री पे, तो वही हो गया आपको। और ये वेट है मेरा 25, तो ये जब वेट होता है वही वेट हमको यहाँ पर लिखना रहता है 25 और साइन और 30 डिग्री हो जाता है। और जो नीचे वाला कंपोनेंट में तोड़ेंगे वो हो जाएगा 25 कोस 30 डिग्री। अब यहाँ पर हम बताएं दोस्तों कि इस वाले के साथ हमको एंगल अगर आके खींचेगा तो ये 30 डिग्री का एंगल ऐसा ही ना फॉर्मेशन होगा, इस वाले एक्सिस पर फॉर्मेशन होगा, मतलब कि इस वाले एक्सिस के साथ है, एक्स एक्सिस के साथ है। तो एक्स एक्सिस के पर जो हमको बनाएंगे वो हमको बनाएंगे कॉस कंपोनेंट, क्योंकि जो एंगल है वो मेरा एक्स एक्सिस पर है। तो एक्स एक्सिस पे जानते हैं दोस्तों कि कॉस कंपोनेंट हमको बनाना पड़ता है, और ऊपर जो एंगल जिस एक्सिस पर नहीं रहता उसको हम साइन कंपोनेंट रहता है। तो इस वाले पे हमको क्या है तो एंगल है, तो इसलिए हम यहाँ पर कॉस कंपोनेंट लिख दिए, और इस वाले पर क्या है तो एंगल नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर साइन लिख दिए। बस दोस्तों अब हम जैसे कंडीशन में बताते थे कि रिजॉल्व करिए सब फोर्स को वर्टिकली और फिर रिजॉल्व करिए सब फोर्सेस को हॉरिजॉन्टली, तो वैसे ही बस रिजॉल्व कर देना है।
देखिए दोस्तों यहाँ पर वर्टिकली रिजॉल्व किया, मतलब ऊपर नीचे, तो आप ही बताइए दोस्तों इसमें ऊपर नीचे क्या फोर्स लग रहा है, तो पहला तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स लग रहा है और मेरा एक ये लग रहा है और मेरा पच्चीस साइन तीस डिग्री ये फोर्स लग रहा है। तो जनरली हम बोले थे दोस्तों कि या तो ऊपर वाला फोर्स को जितना भी ऊपर में फोर्स लग रहा है उसको बराबर कर दीजिए नीचे के फोर्स से, और नहीं तो फिर जितना भी नीचे फोर्स लग रहा है उस सबको बराबर कर दीजिए ऊपर में जितना फोर्स लग रहा है उससे। तो जनरली हम क्या किए कि ऊपर में जितना फोर्स लग रहा है उसको बराबर कर दिए नीचे के फोर्स वाला से, तो हम एन जोड़ दिए, एन प्लस में पच्चीस साइन तीस डिग्री, और इसको हम कर दिया डब्लू, मतलब नीचे के फोर्स के बराबर कर दिए है। और यहाँ से हम एन बराबर निकाल दिए है तो पच्चीस साइन तीस डिग्री है वो माइनस में आ जाएगा, मेरा इतना आ जाएगा, ठीक है। अब रिजॉल्व ऑल फोर्सेस हॉरिजॉन्टली, अब हॉरिजॉन्टली फोर्सेस को रिजॉल्व करेंगे तो मेरा जो फ्रिक्शन फोर्स था वो मेरा इस वाले डायरेक्शन में लग रहा था, किस वाले डायरेक्शन में बताते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, मान लीजिए ये मेरा ऑब्जेक्ट था और इसको हम ऐसे खींच रहे थे, तो मेरा जो ऑब्जेक्ट का मूवमेंट है वो किस डायरेक्शन में होगा, इस वाले डायरेक्शन में मूवमेंट होगा। तो जो फ्रिक्शन फोर्स है वो किस डायरेक्शन में लगेगा, तो इस वाले डायरेक्शन में लगेगा। तो जनरली दोस्तों वही है कि इस वाले डायरेक्शन में मेरा फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है, तो अब इस वाले डायरेक्शन में जितना भी फोर्स लग रहा है उसको हम बराबर कर देना है इस वाले डायरेक्शन के फोर्स से। तो बस हम वही किए कि जो फ्रिक्शन फोर्स को बराबर कर दिया पच्चीस कॉस तीस डिग्री से, और हम पच्चीस कॉस तीस डिग्री को अगर हम तोड़ेंगे तो कॉस थर्टी डिग्री का जितना भी मान होता है उसको अगर हम पुट करेंगे तो आपका आ जाएगा इक्कीस पॉइंट पैंसठ किलो न्यूटन। इस वाले जो पच्चीस कॉस है इसको आप जनरली क्या करिए तो केसी वाला कैलकुलेटर में पुट करिए और आपको इतना आंसर आ जाएगा, मतलब कि आपको फ्रिक्शन बराबर निकल जाएगा इक्कीस पॉइंट पैंसठ किलो न्यूटन। तो हम लोगों को दोस्तों वेट निकालना है, मतलब कि यहाँ क्वेश्चन में आपको बोला गया क्या, तो what is the weight of block, मतलब कि जो बॉडी है जो ऑब्जेक्ट है उसका वेट क्या होगा। और हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको जो कोफिशिएंट जो भी है मतलब कि 0.2 आपको दिया हुआ है। तो जनरली दोस्तों जो कोफिशिएंट है वो मेरा 0.2 दे ही दिया है। तो बस अब क्या करना है, तो फ्रिक्शन बराबर फार्मूला लगाना है म्यू इंटू एन। तो फ्रिक्शन बराबर मेरा आ गया कितना, तो पच्चीस, सॉरी दोस्तों इक्कीस पॉइंट पैंसठ, यहाँ से मेरा इक्कीस पॉइंट पैंसठ हम यहाँ से लिख दिए है। और कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन कितना है तो जीरो पॉइंट टू है, तो जीरो पॉइंट टू लिख दिए। और मेरा कितना था दोस्तों, तो एन ही था, तो एन बराबर हम क्या निकाले थे, तो डब्लू माइनस बारह पॉइंट फाइव, ये जो उधर था कितना, तो ये जो पच्चीस साइन तीस डिग्री है इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो मेरा बारह पॉइंट पाँच आएगा। बस दोस्तों जनरली अब इसको सॉल्व कर देना है तो मेरा आ जाएगा एक सौ बीस पॉइंट पचहत्तर किलो न्यूटन। तो बस दोस्तों ऐसे ही इसको सॉल्व कर देना है, मेरा वेट निकल आया है। फिर दोस्तों अब बोल रहा है कि एक ऑब्जेक्ट का, अभी मैं क्या है ना दोस्तों कि जो ऑब्जेक्ट है उसका हमको वेट ही दे दिया है पचास न्यूटन। अब बोल रहा है ना दोस्तों कि ये पुल कर रहा है मेरा अट्ठारह न्यूटन से ये पुल हो रहा है, वो भी चौदह डिग्री एंगल पर। तो अभी मैं दोस्तों हमको क्या बोला कि म्यू निकालना है, म्यू बोले तो मतलब ये वाला, तो इसमें दोस्तों क्या था कि जीरो पॉइंट टू मेरा म्यू दिया हुआ था और अभी मैं यही नहीं दिया हुआ है। तो जनरली भी दोस्तों यही फार्मूला लगाना है हम लोग को। और हम लोगों को जब दोस्तों वेट दिया हुआ रहेगा, ये जो वेट है ये दिया हुआ रहेगा, मेरा फ्रिक्शन आ जाएगा, तो म्यू को हम इधर साइड में इधर ले आन के और इसको भागा में करके हम म्यू भी निकाल सकते हैं। तो बस दोस्तों उसका भी वही करना है। नॉर्मल रिएक्शन फोर्स मेरा ऊपर को लग रहा है, ग्रेविटेशन फोर्स नीचे लग रहा है, अठारह किलो न्यूटन के हम खींच रहे हैं, तो अठारह साइन चौदह डिग्री इधर हो जाएगा और अठारह कॉस चौदह डिग्री इधर हो जाएगा और फ्रिक्शन फोर्स मेरा इस वाला डायरेक्शन में लगेगा। तो फिर दोस्तों क्या करना है, तो बस वर्टिकली इस सबको रिजॉल्व करना है वर्टिकली तो इसका हो जाएगा एन प्लस अठारह साइन चौदह बराबर हो जाएगा चौदह, तो यहाँ से एन बराबर आ जाएगा पैंतालीस पॉइंट चौंसठ। हॉरिजॉन्टली रिजॉल्व करना है तो मेरा फ्रिक्शन आ जाएगा सत्रह पॉइंट चौंसठ। इस सबको हम किसी वाले कैलकुलेटर में आप पुट करिएगा तो सबको आपको इतना ही आंसर जितना भी आपको आ रहा है मेरा उतना ही आपको आएगा। तो बेसिकली फिर लास्ट में क्या करना है, तो फ्रिक्शन फोर्स बराबर आपको लगा देना है। तो मेरा फ्रिक्शन कितना आया था, तो सत्रह पॉइंट चौंसठ, तो सत्रह पॉइंट चौंसठ लिख दिए है। और यहाँ से मेरा एन बराबर था जो नॉर्मल रिएक्शन वो कितना है पैंतालीस पॉइंट चौंसठ, तो पैंतालीस पॉइंट चौंसठ लिख दी है। और इसको हम जो फ्रिक्शन उसको हम भागा में ले आए तो मेरा आ गया zero point three eight two, ये मेरा आ गया म्यू। तो आप लोगों को म्यू भी फाइंड हो गया। तो चलिए अब एक और प्रश्न लेते हैं। अबरी में भी को दोस्तों क्या बोल रहा है कि जो वेट है वह मेरा दिया हुआ है सत्तर न्यूटन को। अब अबरी में क्या कर रहे हैं दोस्तों, पुल नहीं कर रहे हैं, पुल अबरी में हम नहीं कर रहे हैं, पुल मतलब खींच नहीं रहे हैं, अबरी हम क्या कर रहे हैं तो पुश कर रहे हैं, पुश माने कि ढकेल रहे हैं, धक्का दे रहे हैं। कितना डिग्री पर, तो बीस न्यूटन से हम लोग धक्का दे रहे हैं। और एंगल कितना है, तो एंगल मेरा है बीस डिग्री। तो जनरली क्या है दोस्तों कि इस वाले में क्या होगा कि अबरी में हमको इस वाले ऐसा मेरा फोर्स लगेगा, मतलब इस वाले डायरेक्शन में। देखिए दोस्तों अगर हमको कोई ऑब्जेक्ट है, इसको आप लोगों को बोलेगा पुश कीजिए, तो पुश करिएगा तो क्या इस वाले डायरेक्शन में बल लगाइएगा, और अगर कोई बोलेगा कि पुल कीजिए तो पुल करिएगा तो क्या आप इस वाले डायरेक्शन में फोर्स लगाइएगा। पुल मतलब होता है खींचना और पुश मतलब होता है ढकेलना। तो वैसी बात है। तो अबरी में जो इसका दो कंपोनेंट तोड़ेंगे उन दोनों कंपोनेंट का जो डायरेक्शन वो भी चेंज हो जाएगा, ये भी नीचे की ओर लगेगा और ये भी इस वाले डायरेक्शन में लगेगा। तो बस दोस्तों, और उसी को जरिए अब जो भी है कि अब, अब जो नीचे की ओर फोर्स लग रहा है अबरी में मेरा दो हो जाएगा, एक ट्वेंटी साइन ट्वेंटी डिग्री हो जाएगा और एक मेरा डब्ल्यू भी हो जाएगा सत्तर न्यूटन के। तो बस दोस्तों अबरी में यहाँ से एन बराबर निकाल देना है। तो अबरी में एन बराबर आ जाएगा बीस साइन बीस डिग्री प्लस में सत्तर, और बीस साइन बीस को सॉल्व करेंगे उसमें सत्तर जोड़ेंगे तो मेरा आ जाएगा छिहत्तर पॉइंट एट फोर न्यूटन। अब हॉरिजॉन्टली को सॉल्व करेंगे तो मेरा आ जाएगा फ्रिक्शन बराबर कितना, तो अठारह पॉइंट सेवन नाइन न्यूटन। तो अभी में क्या करेंगे, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बराबर निकालेंगे, तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन बराबर म्यू इंटू एन, तो फ्रिक्शन बराबर मेरा आ गया है और म्यू हमको निकालना है। यहाँ पर बोला क्या, तो फाइंड करना है आपको कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, मतलब कि म्यू फाइंड करना है आपको। तो म्यू बराबर हम ऐसे कैसे छोड़ देंगे और मेरा एन आ गया है, तो यहाँ से म्यू बराबर हमको आ जाएगा zero point two two four four, sorry दोस्तों zero point two four four आपको आ जाएगा म्यू, मतलब कि कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आप लोगों को फाइंड हो गया है।
एक और प्रश्न दोस्तों ले लेते हैं। इसमें दोस्तों जनरली दो केस आपको लगेगा। पहला दोस्तों केस क्या है, तो पहला आप दोस्तों क्या कर रहे हैं ना, तो पहला आप लोगों को कर रहे हैं कि आप कर रहे हैं पुल, पुल कितना से, तो 180 न्यूटन से आप खींच रहे हैं 30 डिग्री के एंगल से, मतलब कि ये 30 डिग्री के 30 डिग्री के एंगल से 180 न्यूटन के फोर्स के जरिए आप एगो ऑब्जेक्ट के खींच रहे हैं। फिर क्या कर रहे हैं, तो फिर अभी मैं 220 न्यूटन के फोर्स के जरिए आप 30 डिग्री से एगो ऑब्जेक्ट को क्या कर रहे हैं, तो आ, कहने गया तो हाँ पुश पुश कर रहे हैं। तो जनरली हम पुल वाला कंडीशन लेके चलते हैं पहले। तो पुल वाला कंडीशन लेके चलेंगे तो मेरा पुल होगा तो इस वाला ऐसा फोर्स लगेगा, खींच रहा है, तो बस इसको ही वैसे ही रिजॉल्व करना है। पहला हॉरिजॉन्टली रिजॉल्व कर देना है, सॉरी दोस्तों पहला वर्टिकली रिजॉल्व कर देना है। तो वर्टिकली में कौन कौन फोर्स लग रहा है, एक ई वाला और एक अठारह साइन तीस डिग्री। तो एन प्लस में अठारह एक सौ अस्सी साइन तीस डिग्री ले आएंगे, इसमें बराबर में हम डब्लू कर देंगे। तो यहाँ से मेरा एन बराबर क्या आ जाएगा, तो डब्लू माइनस नब्बे। अब में क्या करना है, तो अब में हमको इसको नीचे की ओर जितना भी हॉरिजॉन्टली जो भी फोर्स लग रहा है उसको रिजॉल्व करना है। तो फ्रिक्शन बराबर मेरा ये जो फ्रिक्शन है ये इस डायरेक्शन में है, तो इसको बराबर कर देंगे इस वाले डायरेक्शन में जितना भी फोर्स लग रहा है। तो इस वाले डायरेक्शन में एक सौ अस्सी कॉस तीस डिग्री लग रहा है, तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी मेरा आ जाएगा फ्रिक्शन बराबर, ठीक है। अब दोस्तों हम यहाँ से फार्मूला लगाएंगे, जनरली यहाँ से फार्मूला लगाएंगे ये म्यू गुना एन वाला। तो फ्रिक्शन बराबर मेरा दिया हुआ था एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी, जो कि मेरा आ गया है, मतलब कि सॉल्व करके हम लाए एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी। और यहाँ से मेरा एन बराबर आ गया है डब्लू माइनस नब्बे। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो मेरा एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी और यहाँ से डब्लू माइनस नब्बे। अब जनरली दोस्तों इसको हमको फाइंड क्या करना है, तो हमको फाइंड करना है वेट, देखिए यहाँ से डिटरमाइन करना है, determined weight of the body and coefficient of friction, मतलब कि बॉडी का जितना वेट है वो भी निकालना है और कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी निकालना है। यहाँ से मेरा पहला म्यू बराबर आ गया है, तो इसका इक्वेशन हम फर्स्ट मान लेते हैं। अब जनरली दोस्तों वैसे ही एक ठो और मेरा केस था जो सेकंड केस मेरा था, तो सेकंड केस में हम पुल कर रहे थे, पुल सॉरी दोस्तों सेकंड केस में हम पुश कर रहे थे, तो पुश कर रहे थे तो इस वाला डायरेक्शन में था मेरा, इस वाला डायरेक्शन में इसको हम अगर पुश करेंगे तो जनरली इस वाला डायरेक्शन में ऐसे हम पुश करेंगे तो वही है। तो इसका भी हमको क्या करना पड़ेगा, तो इसका भी हमको पहले वर्टिकल रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो ऊपर की डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है, एक ही फोर्स है, और नीचे डायरेक्शन में अभी में दो फोर्स लग रहा है, तो एगो दो सौ बीस साइन तीस डिग्री से एगो डब्लू, तो बस दो सौ बीस साइन तीस डिग्री प्लस में डब्लू है, तो इसमें एक सौ दस पॉइंट डब्लू, एक सौ दस प्लस में डब्लू हो जाएगा। और हॉरिजॉन्टल रिजॉल्व करेंगे तो मेरा फ्रिक्शन बराबर आ जाएगा एक सौ नब्बे पॉइंट फाइव टू न्यूटन। तो अब इसे फ्रिक्शन जो भी है और फ्रिक्शन फोर्स वाला फार्मूला बैठा देंगे कि यहाँ से हो जाएगा म्यू गुने एन, यहाँ से म्यू बराबर आ जाएगा एक सौ नब्बे पॉइंट फाइव टू अपॉन एक सौ दस पॉइंट डब्लू।
तो दोस्तों ये मेरा आ गया इक्वेशन सेकंड और ये मेरा इक्वेशन आ गया फर्स्ट। तो अब दोस्तों इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को हम लोग क्या करेंगे, तो आ, मतलब कि इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड से हम क्या कर सकते हैं, तो एक सौ एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी और डब्लू माइनस नब्बे बराबर कर देंगे एक सौ नब्बे पॉइंट बावन और एक सौ दस माइनस डब्लू। तो दोस्तों यहाँ से जनरली आप लोगों को क्या फाइंड हो जाएगा, यहाँ से जनरली आप लोगों को क्या फाइंड होगा, तो डब्लू फाइंड हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोगों को डब्लू आपको निकल आया कितना, तो 990 न्यूटन। तो आप अब जो ये वाला जो डब्लू है इसको या तो आप इक्वेशन फर्स्ट में पुट करिए तब वो उतना ही आंसर आएगा, और इक्वेशन सेकंड में पुट करिए तब वो उतना ही आएगा, क्योंकि ये दोनों क्या है तो बराबर है। तो बस हम इक्वेशन इसमें क्या किया तो फर्स्ट में पुट कर दिया है, तो मेरा यहाँ से मेरा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी निकल आया है। तो यहाँ से देखिए मेरा वेट भी आ गया और यहाँ से मेरा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी आ गया, तो मतलब कि डब्लू और म्यू दोनों मेरा फाइंड हो गया है। तो आइए दोस्तों आप लोगों को ये सारा सारा न्यूमेरिकल आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो बस दोस्तों फिलहाल किस वाले वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वाले वीडियो में, तब तक देखते रहे इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।